एक तरफ बिहार में करोना महमारी कहर भर पा रहा है, दूसरी और इसके इलाइज में जुटे अस्पताल मरीजों से मनमाना रखम बसूला जा रहा है। खासकर इसके इलाज में उप्योग की जा रही दबा रेमडी सिबिर की काला बजारी बड़े पैमाने पर की जा रही है इसको लेकर ADG नईयर हसनैन खाने एक तेज तर्राटीम बनाए है और इसी कड़ी में IOU की ओर से कड़ा कदम उठाया गया है पिछले दिनों गांधी मैदान थाना अंतरगत रेमडी सिबिर दवाई फ्लैक करने वाले को पकड़ा गया था और आज इसी कड़ी में पटना के कंकड़वाग थाना च्छेतर में छापे मारी की गई इस दोरान तीन रेमडी सिबिर परामत हुआ है वताया जाता है एक लाख बीश हजार में डील हो रहा है सुरुवाती जानकारी के नुसार चापे मारी में तीन लोगों को गिरफतार किया गया है पर इसके आड़ में सारा खेल खेला जा रहा था इस खेल में एक MR भी सामिल है आर्थिक अफराद इकाई के DSP वासकर ने बताया कि काफी मसक्रत के बाद गिरफतार हुआ दो घंटे तक गोंगते रहे उसके बाद कंकलबाग में डील हो रहा था तब एक गुप्त सूचना के अधार पर करवाई की गई इनके अन्य शाथियों के सापे मारी जारी है कि अन्य पत्रकार फरार है हम लोगों एक ट्रैप के अवा था और इसमें कुछ लोग रेमदिश्री इंजेक्शन के लिए दिन कर रहे थे और जिसमें हमारी टीम लोग विए उदर चल रही है और अभी पूस्ताच चल रही है इसमें आगे कुछ और गात हम लोग आगे अपडेट करेंगा बताया इन्हों यह अभी हम लोग बताने सकते हैं कि इनके पास माइलन का इंजेक्शन और यह इंजेक्शन पर अभी कुछ दिन पहले भी अभी हमारे ड्रॉक इसके पूरी तर मिलाएंगी कि इसमें से लीग कहा शुगा इंजेक्शन कितनी फाइले बरामत की गई अभी त टोटल एक लाग भी सहर का डिमांड था इनका और इसमें वह ट्रैप हुए है कि रफतारी कहां से गरतारी इसको हम लोग कंकरवाग से ही किये और हम लोग इसे कंकरवाग ठाने लेका हैं कि इनके तार भी पीछे भी हैं हम लोग अभी इसको जांच कर रहे हैं अभी इसको कौन थाना में गिरत्कारी हुए है कंकरवाग ठाने अंतर का दिर्वक्ता हुए है